नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। साथियों, आज महिला दिवस के अवसर पर यह पाँच छः वीडियो बने हैं एक साथ, जो कि एक एक करके आपके सामने पोस्ट हो रहे हैं। और आज महिलाओं में एक बहुत बड़ी समस्या आ जाती है, एक पैनिक वाली स्थिति आ जाती है कि जब आपकी डिलीवरी हो उसके बाद आपके मिल्क का प्रोडक्शन ना हो। आप इंतज़ार करें कि बच्चे को वो पहला जो कोलेस्ट्रम येलो कलर का मिल्क का डिस्चार्ज होता है उसका दो बूंद पिला सकें, लेकिन वह आप ना पिला पाए, आपको जीवन भर पश्चाताप रहता है। तो मैं आपको उस पश्चाताप से बचाने के लिए, वो जो अस्पताल का बारह चौबीस घंटे होता है, जब नर्स कह रही है ब्रेस्ट की मसाज करो, ब्रेस्ट को प्रेस करो, किसी तरह मिल्क का प्रोडक्शन हो, और आप पैनिक कर रहे हैं, बच्चे को ले लेके बच्चों के विभाग में जा रहे हैं, नियोनेटल विभाग में जा रहे हैं, बच्चों के डॉक्टर को फ़ोन कर रहे हैं, लेकिन आपके मिल्क प्रोडक्शन नहीं हो रहा है। हम आपको बताएंगे ऐसी तीन कारगर होम्योपैथिक दवाएं जो आप में मिल्क प्रोडक्शन शुरू कर देंगी, इंस्टिगेट कर देंगी। बहुत कारगर दवाएं होम्योपैथी में। बस साथियों, दवा बताने से पहले आपसे फिर बताएंगे, कोई भी दवा कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब करा के ही लीजिएगा। दवा और सिम्टम व्यक्ति टू व्यक्ति होम्योपैथी में भिन्न होते हैं, इसलिए ज़रूरी नहीं जो हम आपको बता रहे हैं वो सब आप पे कारगर हो। चलते हैं साथियों उस सफ़र पे जिसमें कि आप अस्पताल में होते हैं, आपके बच्चा हो चुका होता है, वो रो रहा होता है, लेकिन आपके दूध का प्रोडक्शन नहीं होता कि आप उसको पिला पाएँ। हम आपको बताते हैं तीन ऐसी कारगर दवाएं जो दूध का प्रोडक्शन शुरू कर देंगी या शुरू कर देंगी। ऐसी तीन कारगर दवाएं आपको हम बताते हैं। नंबर एक दवा साथियों जो इस स्थिति की निपटने की आपके पास है, आपके ऑप्शंस में है, वह है सबल सेरुलेटा। आप सबल सेरुलेटा का mother tincture ten ten drops, दस दस बूंद हर दो घंटे पे ले सकते हैं जब तक आपका मिल्क प्रोडक्शन शुरू ना हो जाए। यह बहुत अच्छी दवा है जो बहुत आपको लाभ देगी और आपके प्रॉपर मिल्क प्रोडक्शन होगा। यहाँ तक कि माएँ डिलीवरी से पहले इसको लेना शुरू कर देती कि मौके पे आप फेल ना हो, आपके मिल्क प्रोडक्शन हो जाए। अगर आपको अंदेशा है कि आपको मिल्क प्रोडक्शन नहीं होगा मौके पे, तो आप सबल सेरुलेटा का मदर टिंचर पी लिया करें, दस दस बूंद दिन में चार बार डिलीवरी पे अस्पताल पे जाने से चार दिन पहले से शुरू कर दें, ताकि समय पे आपको पश्चाताप या परेशानी ना हो। सबल सेरुलेटा बहुत अच्छी दवा है मिल्क प्रोडक्शन को महिला में स्टार्ट करने की।
दूसरी दवा जो इस श्रृंखला की है कि आपके मिल्क प्रोडक्शन नहीं हो रहा, नील है, उसको शुरू करने की, वह है सिकेल कॉर्नेटम। सिकेल कॉर थर्टी दो दो बूंद दिन में तीन बार आप ले सकती हैं अगर आपके मिल्क प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, ऐसा आपको अंदेशा। इसको भी आप चार दिन पहले सबल सेबुलेटा मदर टिंचर के साथ शुरू कर दें। और अगर आपके ओवेरियन सिस्ट की हिस्ट्री रही हो या यूट्राइन सिस्ट की हिस्ट्री रही हो तो सिकेल कॉर आपके मिल्क प्रोडक्शन को शुरू करने में बहुत मदद कर सकती है। आप इस दवा को भी अपने ध्यान में रख सकते हैं अगर आपके सामने ऐसी समस्या आए तो। ये दवाएं थी साथियों आपके मिल्क प्रोडक्शन जो कि नहीं हो पा रहा है उसको शुरू करने की, जिससे कि आपको ऐन वक्त पे परेशानी ना हो, बच्चे को आप फीड करा सकें। आपका फीड बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है। आपके मन में अगर कोई क्वेरी हो तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे अपनी क्वेरी को व्हाट्सएप कर सकते हैं, नीचे दिया है नोटिफिकेशन पैनल में आप देख सकते हैं, या फिर यूट्यूब नोटिफिकेशन पे आप अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं। ये साथियों बताना चाहेंगे, कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे प्रिस्क्राइब कराए मत लीजिएगा। वीडियो साथियों अगर आपको अच्छा लगा हो सकता है कि यह वीडियो उस महिला की मदद कर दे जो अस्पताल में है और उसके मिल्क सप्लाई नहीं हो रहा है। अगर आपको ऐसी बात लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्राप्त करते रहिएगा। आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए, साथ देने के लिए, पेशेंस से हमारी बात सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।